आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो लंबी छुट्टी के बाद हम Current Affairs लेके आपके सामने हाजिर हैं। तो बात करेंगे आज इन पांच Current Affairs की। तो सबसे पहले तो डिस्प्यूट इन Namdhari sect. देखिए आज हमारी जो यूपीएससी बैच है उसके आखिरी दिन है और ये जो आंसर्स हम करवा रहे हैं, आंसर राइटिंग करवा रहे हैं और जो हम आपको Current Affairs दे रहे हैं ना, वो बिल्कुल आंसर राइटिंग के हिसाब से है। तो जो हमने शानदार कोर्स चलाया है, तो अभी हमने तीन दिन के लिए सेल निकाली थी आंसर राइटिंग का, साढ़े छः सौ रुपये का, तो आप उसको ज़रूर अवेल करें। और लक्ष्य बैच जो है दस हज़ार का एक साल का, उसको भी। तो Namdhari sect में प्रॉब्लम क्या है, प्रीलिम्स और पेपर वन के लिए सुपर इंपॉर्टेंट है। Namdhari sect सिखिज्म से, सिख जो कि पीस का रिलीजन है और धर्म का रिलीजन है, तो सदगुरु राम सिंह ने अठारह सौ सत्तावन में Namdhari sect को फाउंड किया था और बताया गया था कि सोशल रिफॉर्म की जितनी भी कुरीतियां हैं हम उनको खत्म करेंगे, ब्रिटिश जिस तरीके से रूल, कॉलोनियल रूल हम पे जमा रहा है उसको खत्म करेंगे और स्पिरिचुअल बिलीफ को अपहोल्ड करेंगे। तो ये हिसाब किताब है। और बताया गया था कि जो हमारे गुरु राम सिंह है वो एक दिन ज़रूर लौटेंगे, वो वो मतलब जो महान आत्माएं हैं वो कभी मरती नहीं है, ठीक है ना, वो दोबारा जन्म लेती हैं। तो हालांकि गुरु ग्रंथ साहिब जो है वो सुप्रीम गुरबानी है, आपको बता दूं। देखिए दस गुरु और उसके बाद फिर जो गुरु ग्रंथ साहिब है, जो किताब है सबसे स्पिरिचुअल, सबसे पवित्र किताब है सिखिज्म की, उन्हीं को ही गुरु की यही हमको डायरेक्शन जो है वो दिखाएंगी। तो ये चीज़ है। तो सेक्ट के मेंबर्स जो हैं वो बिल्कुल भी शराब नहीं पीते, इनफैक्ट चाय भी नहीं पीते, कॉफ़ी भी नहीं पीते। गाय को वो बहुत ही सेक्रेड मानते हैं। हेडक्वार्टर जो है वो लुधियाना पंजाब में है। अब देखिए क्या प्रॉब्लम है, फ्यूड है, मतलब एक तरीके से कुछ लड़ाई है Namdhari sect. जैसे ही सदगुरु जगजीत सिंह दो हज़ार सोलह में जब वो स्वर्ग से धारे, तो फिर ये लड़ाई जो है वो शुरू हुई। उनके भतीजे उदय सिंह और दिलीप सिंह दोनों ने पोजीशन के लिए अप्लाई कर दिया कि मैं हूं सदगुरु। उदय सिंह जगजीत सिंह की जो विधवा थी सपोर्ट कर रही थी उदय सिंह को। चांद कौर जिनका नाम था, अल्टीमेटली वो सक्सीड हुई और वो सदगुरु बनी। अब जो डिसीजन है उसमें अभी तक प्रॉब्लम है क्योंकि चांद कौर का मर्डर हो गया। दो हज़ार सोलह में चांद कौर को असैसिनेट कर दिया भैनी साहिब हेडक्वार्टर्स में। ये साफ हो गया कि राइवलरी बहुत बड़ी है, बहुत भयानक दुश्मनी है। उदय सिंह और दिलीप सिंह दोनों ने एक दूसरे को उन, उन मतलब एक दूसरे के ऊपर आरोप लगाया। फिर इसके बाद रानिया लैंड डिस्प्यूट है, लैंड के ऊपर कॉन्फ्लिक्ट। अब जो लेटेस्ट क्लैश अभी ग्यारह अगस्त दो हज़ार चौबीस में रनिया में हुआ, हरियाणा में, ग्यारह एकड़ ऑफ एग्रीकल्चरल लैंड के पीछे ये विवाद हुआ जीवन नगर विलेज में। अब दोनों ही फैक्शंस जो है वो कह रहे हैं कि भैया हमारी ओनरशिप है। उदय सिंह और दिलीप सिंह दोनों ही। दिलीप सिंह कहते हैं कि दो हज़ार उन्नीस का जो वर्डिक्ट है उसने हमको बोला है, कोर्ट ने हमको बोला कि एक लैंड हमारा है, लेकिन अभी फाइनल डिसीजन नहीं आया है म्यूटेशन को लेकर, ठीक है। वॉयलेंट कॉन्फ्रंटेशन, 11 अगस्त को उदय सिंह ने उसी डिस्प्यूटेड लैंड का पोजेशन you know attempt किया लेने के लिए। अब भाई जाहिर सी बात है जमीन का मामला है तो मर्डर तक हो जाता है। तो 8 लोगों जो है वो घायल हो गए और दोनों ही ने एक दूसरे के ऊपर एफआईआर करवा दी। तो बहुत डीप रूटेड टेंशन हैं अगर बात करते हैं। सबसे शानदार telescope James Webb telescope paper 3 और प्रीलिम्स के लिए सुपर इंपॉर्टेंट है। तो एक और चीज James web telescope ने डिस्कवर कर दी, लेकिन जो डेटा प्रोवाइड किया है वो थोड़ा सा मुश्किल है, इतना आसान नहीं है। James web telescope बेसिकली जो कॉस्मिक थ्योरीज हैं, यूनिवर्स कैसे बना, कहाँ कहाँ ब्लैक होल, पूरे यूनिवर्स को देखता है James web telescope. 2021 में इसको बनाया था और कैसे बना आखिरकार यूनिवर्स, ठीक है ना, वो बताता है ये। अब नई गैलेक्सी जो बन रही हैं, जो बन चुकी हैं, मैसिव गैलेक्सी अर्ली यूनिवर्स में, ये सब देखता है, ठीक है। एस्ट्रोनॉमर्स अभी थोड़ा सा इन सारी चीजों को देख के कहते हैं कि यार ये क्या हो रहा है, कुछ समझ नहीं आ रहा है। तो फाइंडिंग्स क्या क्या है? Fully formed galaxy, James Webb telescope ने जो ऑब्जर्वेशन की उसने ये रिवील किया है कि जो अर्ली यूनिवर्स है, जो शुरुआत का यूनिवर्स था, उसमें छोटी छोटी गैलेक्सी थी जिसमें बिलियंस ऑफ स्टार्स हमको देखने को मिले, ठीक है ना। और ये जो गैलेक्सीज हैं वो छोटी थी और न्यूली फॉर्म्ड थी, है ना, बहुत बड़ी गैलेक्सी नहीं थी जो पहले समझा जाता था। तो फुली ग्रोन एडल्ट्स जो हैं, ऐसा नहीं पहले केजी और you know धीमे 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 यूनिवर्स एक्सपैंड हो रहा है, ऐसा हम बोलते हैं। टेलीस्कोप ने ये जो डिबेट है कि यूनिवर्स लगातार एक्सपैंड होता जा रहा है, James web telescope ने ये इंडिकेट किया है कि जो एक्सपेंशन है वो तेजी से हो रहा है। लोकल सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट्स को उन्होंने, मतलब James web telescope ने कंपेयर किया, ठीक है ना। लेकिन अब अगेन ये भी इसको लेकर भी थोड़ी सी कंफ्यूजन हो गई, क्योंकि हो सकता है जो अभी करंट कॉस्मोलॉजिकल मॉडल है उसमें फ्लॉ हो, ये James web telescope ने इंडिकेट किया है। फिर जो स्टैंडर्ड मॉडल है, अब देखिए जो James web telescope ने हमको फाइंडिंग्स दी है उसमें ये तो पक्की बात है कि जो पुराने मॉडल को हम फॉलो करते आते हैं, पुराने रूल्स को जो फॉलो करते हैं उसको बदलना पड़ेगा यूनिवर्स की हिस्ट्री और स्ट्रक्चर को लेकर, क्योंकि डेटा काफ़ी इनकंसिस्टेंट है। जैसे फास्टर बहुत तेज़ी से एक्सपेंशन हो रहा है, जैसा हम समझ रहे थे वैसे नहीं, बहुत तेज़ी से एक्सपैंड हो रहा है, और अर्ली गैलेक्सी का जो साइज है वो छोटा है। तो एक तरीके से एस्ट्रोनॉमर्स यही है कि भाई जो हम यूनिवर्स को अभी तक समझते थे क्या वो ठीक है, कॉम्प्रीहेंसिव रिफॉर्म तो नहीं। फिर डार्क मैटर डार्क एनर्जी, कहते हैं कि आधे से ज़्यादा यूनिवर्स डार्क एनर्जी का है, लेकिन अभी तक हमको ये पता नहीं कि डार्क एनर्जी है क्या। तो डार्क मैटर और डार्क एनर्जी पर भी जो डिस्कवरीज हुई हैं उस पर भी डाउट।
कि ग्रेविटेशनल इफेक्ट्स और जो यूनिवर्स का एक्सेलरेटेड एक्सपेंशन, अगर आप डार्क मैटर और डार्क एनर्जी समझ गए तो आप ये भी समझ लोगे। लेकिन ये बेसिकली थ्योरेटिकल है। जो James web telescope का डेटा है, शायद नए आइडियाज को वो जन्म दे ताकि कॉस्मिक फेनोमेना को एक्सप्लेन किया जा सके। तो बेसिकली ग्राउंड ब्रेकिंग ऑब्जर्वेशन कर रहा है James web telescope. अब वक्त के साथ साथ चीजें जो है वो समझ में आई। एस्टेरॉइड्स क्या बात है, डायनासोर, डायनासोर जो कि 18 करोड़ साल पहले रूल किया करते थे, ऐसा क्या हो गया कि आप अका-, अचानक से साढ़े छह करोड़ साल पहले खेल खत्म हो गया इनका, जिसको क्रिटेशियस पैलियोजीन एक्सटिंक्ट बोलते हैं। मास एक्सटिंक्शन हुआ जिसने सारे डायनासोर्स को खत्म कर दिया। जो धरती की प्लैनेट और उनकी एनिमल स्पीशीज है 75% खत्म। कुछ इस तरीके से। नेचर बहुत ही ब्रूटल है। 1980 में लुई और वॉल्टर्स एल्वारेज ने, जो फादर सन साइंटिस्ट हैं, उन्होंने बोला कि एक एस्टेरॉइड ने जो कि 10 से 15 किलोमीटर चौड़ा था, खत्म कर दिया डायनासोर को। 180 kilometre Chicxulub crater Gulf of Mexico में ये हमको बताता है, और जो कि युकाटा और जो युकाटन पेनिनसुला में जो 1990s में हमको मिला, मेक्सिको में दोनों जगह ही, उसने इस हाइपोथेसिस को कंफर्म किया कि बिल्कुल सही बात है कि एस्टेरॉइड टकराया और डायनासोर गए। 15 अगस्त 2024 को एक स्टडी पब्लिश हुई है जर्नल साइंस में। उसने अब जियोकेमिकल एविडेंस भी दे दिए, जो चिक्सक्लब साइट है। रिसर्चर्स ने ये फाउंड किया एस्टेरॉइड, ये जो उल्का पिंड है, ये जुपिटर के उस साइड से आया था, दूर जुपिटर से आया था ये, और कॉम्प्लेक्स चेन ऑफ इवेंट्स हमको देखने को मिली जिसकी वजह से ये खत्म हुआ, डायनासोर खत्म हुए। मारियो फिशर गॉड जो कि university of Cologne main lead यही है जिन्होंने रिसर्च की, उन्होंने सैंपल्स लिए चिक्सक्लब क्रेटर के और उसके बाद जो रॉक्स है बाकी एस्टेरॉइड उससे कंपेयर किया, और साढ़े तीन बिलियन ईयर्स ये पुरानी है, साढ़े तीन अरब साल पुरानी है। इसमें रेयर मेटल रुदीनियम था जो कि यहां धरती पे तो आपको मिलेगा नहीं। प्योर सिग्नेचर है ये सेलेस्टियल बॉडी जो कि धरती से कोलाइड की। और जो रुदीनियम आइसोटोप्स हैं, उन्होंने बोला कि जो एस्टेरॉइड है वो कार्बोनिशियस था, यानी कि सोलर सिस्टम से बाहर आया था। अगर सोलर सिस्टम से अंदर अंदर आया होता तो सिलिशियस होता, सिलिका उसमें होता, लेकिन इसमें कार्बन प्रेजेंट है। अब ये कॉमेट थ्योरी को इसने डिबंक किया, ठीक है ना, ये हिसाब किताब है। और डेडली इवेंट था, रेयर इवेंट था, बहुत ही मतलब कहते हैं ना कि अरबों सालों में एक बार ऐसा इवेंट जो ये एस्टेरॉइड धरती से तक टकरा गया। और एग्जैक्ट कॉज आखिरकार ऐसा क्यों हुआ वी डोंट नो, लेकिन इवेंट अनयूजुअल था क्योंकि ज्यादातर जो एस्टेरॉइड है वो इनर सोलर सिस्टम से आते हैं, लेकिन ये बाहर से आया था, समझ रहे हो। मार्स और जुपिटर के बीच में जो एस्टेरॉइड बेल्ट है ज्यादातर वहां से आया, लेकिन ये सोलर सिस्टम से, तो ये काफी अजीब बात है।
कंप्यूटर सिमुलेशंस ये बताते हैं बहुत सारे सिनारियो, जैसे हो सकता है ग्रेविटेशनल इंटरैक्शन हुआ दूसरे प्लैनेट्स या कोलिजन्स की वजह से, दूसरे एस्टेरॉयड की वजह से, इसकी वजह से शायद एस्टेरॉयड का ऑर्बिट बिगड़ गया, मतलब एक हमारे सोलर सिस्टम के बाहर और इधर वाला दोनों कोलाइड किए, जिसकी वजह से शायद एस्टेरॉयड का ऑर्बिट बिगड़ा और वो यहाँ पे आ गया। लेकिन इस तरीके के कोलिजन्स होते नहीं है। 2021 की स्टडी ने एस्टिमेट किया था कि धरती जो है वो एक बहुत बड़े एस्टेरॉयड से टकराएगा, और उतना बड़ा जो डायनासोर को जिसने वाइप किया था ना, अब ये जो इवेंट है ये 25 करोड़ साल में होता है, तो क्या होगा वो हम देखेंगे, लेकिन अभी तो फिलहाल आप सुरक्षित हैं। Nord stream gas pipeline बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, सितंबर दो, सितंबर 2022 Nord stream pipeline की बॉम्बिंग हमको देखने को मिली थी बाल्टिक सी के अंदर। अब अगर मान लीजिए कि इसका डिस्ट्रक्शन होता है, रशिया से गैसें जर्मनी और यूरोप तक जाती हैं, तो फिर ये बहुत बड़ी दिक्कत हो जाएगी। ये आप देख सकते हो ना, ये रशिया से होते हुए पूरा एस्टोनिया होते हुए यहां तक पूरे यूरोप को ये गैस देती है, ठीक है। अब वॉल स्ट्रीट जर्नल अकाउंट ये बताता है कि जो यूक्रेनियन पेट्रियट्स हैं, सोल्जर्स, सिविलियंस, उन्होंने इस पे हमला किया, ठीक है। प्रेसिडेंट व्लादिमीर जेलेंस्की ने बोला कि कुछ भी हो जाए Nord stream pipeline पे हमला नहीं होगा, बट हमला हुआ। एक यॉट लेके गई है, 6 मेंबर का क्रू था जिसकी कॉस्ट 3 लाख डॉलर थी। आर्मी जनरल जो बहुत पहले यूक्रेन के कमांडर इन चीफ थे वैलेरी, उनको ये सर्व करते थे, वो इसमें शामिल थे। अब शुरुआत में तो प्रेसिडेंट जेलेंस्की ने अप्रूवल दे दिया, लेकिन बाद में बोला नहीं। जब सीआईए ने मना किया, बोला कि नहीं, Nord stream pipeline में हम कोई भी हमला नहीं करेंगे, बट टीम डिस्पैच हो गई। Satellite navigation, portable sonar, HMX explosive, ये सब इनके पास थे। मिशन चैलेंजिंग था क्योंकि अंडर वाटर कंडीशंस थी, बट ये काम कर दिया। हालांकि बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ। एलिगेशंस यही हैं कि जो सीआईए है उसने रोका ये, वरना प्रॉब्लम हो जाती। मोटिवेशन की बात करें, क्योंकि देखिए वेस्टर्न यूरोप जो है अभी रशियन गैस पे रिलाई करती है, तो ये बहुत मुश्किल हो जाएगा, पूरा यूरोप जो है वो खतरे में आ सकता है। बहुत ठंड पड़ती है, बहुत ज़्यादा ठंड, तो ये गैसेज जो हैं वो यूरोप के घरों को ठंडा रखती हैं। तो अमेरिका ने नॉर्वे का असिस्टेंस बोला कि भैया हमको दीजिए, और मार्च 2022 सीआईए और एनएसए ऑपरेटिव्स एक दूसरे से कोऑर्डिनेट कर रहे थे। जून 2022 अमेरिका के जो नेवी डाइवर्स हैं उन्होंने सी फोर एक्सप्लोसिव पाइपलाइन में प्लांट कर दिया, जिसकी वजह से मतलब प्रॉब्लम हो गई। बाकी थ्योरी ये बताती है कि जर्मनी, डेनमार्क और स्वीडन, इन्होंने इन्वेस्टिगेशन की। डेनमार्क और स्वीडन ने ये देखा कि भाई रशिया की वजह से जो ब्लास्ट साइट है वहां पर रशिया वेसल्स भी मिला। तो जर्मनी इन्वेस्टिगेशन ने यू, ये बोला, मतलब एक तरीके से कि जो यूक्रेन है, जो एक्सप्लोसिव मिला है यार्ड पे, वो यूक्रेन का है, यानी कि एक तरीके से इसमें यूक्रेन की भी हमको मिली भगत जो है वो you know देखने को मिली है। और आखिरी बार, आखिरी current affair, impact of light pollution, paper 3 environment के लिए। भाई देखिए लाइट का पोल्यूशन बहुत ज़्यादा है, स्पेशली लीव्स से, लीव्स के ऊपर मतलब पत्तियों के ऊपर, इंसेक्ट्स के ऊपर। अगस्त 2024 में फ्रंटियर्स इन प्लांट साइंस में ये स्टडी पब्लिश हुई। यू शाओ और Shuang Zhang, Keeming, University of Chinese Academy of Sciences. Research methods की बात करें कि किस तरीके से आर्टिफिशियल लाइट्स अर्बन प्लांट्स और इंसेक्ट्स को इन्फ्लुएंस करती हैं, तो ये मेन ऑब्जेक्टिव था। अब बीजिंग में जापानीज पगोड़ा और ग्रीन ऐश ट्रीज थे, 30 साइट्स को देखा गया जहां पे ये पेड़ लगे हुए हैं, ठीक है ना। उसके बाद लाइट्स लगाई गई और 5500 लीव्स, पत्तियों का जो डेटा है वो कलेक्ट किया गया। देखा गया कि लीव का साइज क्या था, कितनी टफ है, water content, levels of nutrients, etcetera etcetera. Findings क्या है कि अगर मान लीजिए कि ज्यादातर मतलब बहुत हेवी आर्टिफिशियल लाइट पत्तियों पे पड़ती है तो लीव्स जो हैं वो टफ हो जाती हैं, और अब जब टफ हो जाएंगी तो इंसेक्ट्स उनको खा लेंगे, खा लेंगे मतलब खत्म कर देंगे। जहां पे बहुत ज्यादा आर्टिफिशियल लाइट है वहां पे इंसेक्ट फीडिंग की एज सच एविडेंस हमको देखने को नहीं मिला, ठीक है ना। आर्टिफिशियल लाइट जो है वो न्यूट्रिएंट और केमिकल डिफेंस कॉम्पोजिशन जो लीव्स का है उसको अल्टर करती है, चेंज करती है। जैसे फॉस्फोरस लेवल्स, पगोड़ा ट्रीज में फॉस्फोरस लेवल्स कम होने लगे तो एक तरीके से और मुश्किल है। तो बेसिकली आप देख लो कि जैसे भाई देखिए, अगर, अ, you know जो इंसेक्ट्स हैं वो इन लीव्स पे डिपेंडेंट हैं, अगर आर्टिफिशियल लाइट खत्म होगी तो सब कुछ खत्म होगा, प्रॉब्लम होगी, कैस्केडिंग इफेक्ट्स हमको देखने को मिलेगा। तो जो हर्बीवोरी है इट कैन डिसरप्ट जो अर्बन फूड चेन है ना, क्योंकि हर्बीवोर इंसेक्ट खत्म होंगे जिसकी वजह से प्रेडेटरी इंसेक्ट्स खत्म होंगे, जिसकी वजह से इंसेक्ट ईटिंग बर्ड्स खत्म होंगी और बाकी स्पीशीज खत्म हो जाएंगी, तो फूड चेन डिसरप्ट हो जाएगा। तो ग्लोबल इंसेक्ट में डिक्लाइन हमको देखने को मिलेगा जो हमारे इकोलॉजी को you know संभाल के रखती है। तो ये लेक्चर था, बाकी आप हमारे कोर्स को जरूर अवेल करें क्योंकि आज आखिरी दिन है। Thank you so much.